क्वेश्चन नंबर इक्कीस, मिस्टर किशोर जो एम्प्लॉय हैं एच में, उनके सैलरी का पूरा कैलकुलेशन दिया हुआ है। उनका बेसिक सैलरी है दो लाख सत्तर हज़ार after deduction of R P F thirty thousand. R P F भी क्योंकि उनका इनकम ही है, बाद में उनको तो पैसा मिलना ही है, तो उनका सैलरी ही है, इसलिए बेसिक सैलरी में थर्टी थाउजेंड हम प्लस करेंगे। एम्प्लॉयर्स कॉन्ट्रीब्यूशन है थर्टी थाउजेंड का आरपीएफ में और आरपीएफ से उनको नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से उनको अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ का इंटरेस्ट मिल रहा है। हमको पता है कि नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक का जो इंटरेस्ट होता है आरपीएफ का वो एग्जाम्प्ट होता है, मतलब कि ये पूरा एग्जाम्प्ट हो जाएगा। Travelling allowance for tour, tour के लिए अगर ट्रैवलिंग अलाउंस होता है तो वो एग्जाम्प्ट होता है, इसलिए ये भी एग्जाम्प्ट। सिटी कंपनसेशन अलाउंस दस हज़ार, ये टैक्सेबल हो जाएगा। बोनस पंद्रह हज़ार, इंटरटेनमेंट अलाउंस पाँच हज़ार, ये भी टैक्सेबल है सब। अनफर्निश्ड हाउस ऑफ धवर फॉर मतलब कि उनको एक अनफर्निश्ड हाउस दिया गया है जिसके लिए उनका एम्प्लॉयर जो है वो सात हज़ार पाँच सौ रुपये रेंट पे कर रहा है और डिडक्शन उनको उनके सैलरी से छः सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से डिडक्शन किया जा रहा है, यानी कि ये यहाँ पे हमको रेंट फ्री अकोमोडेशन का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। फिर गैस और इलेक्ट्रिसिटी उनको एम्प्लॉयर जो है वो प्रोवाइड कर रहा है पाँच सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से उनका कॉस्ट उनको पड़ रहा है एम्प्लॉयर को, तो ये भी टैक्सेबल हो जाएगा। और उनको एक स्मॉल कार भी दिया गया है जो प्राइवेट और ऑफिशियल दोनों पर्पज़ से है और इसका खर्चा मिस्टर किशोर खुद उठा रहे हैं, जो एसएससी हैं खुद उठा रहा है। तो यहाँ पे एम्प्लॉय अगर कोई स्मॉल कार का खर्चा उठाता है तो उसका कैलकुलेशन होता है छः सौ रुपये कार का, और ड्राइवर अगर है तो नौ सौ। तो यहाँ पे सिर्फ कार बोला गया है तो हम लोग यहाँ पे सिर्फ छः सौ लेके बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, computation of taxable salary. Basic salary दो लाख सत्तर हज़ार और प्लस तीस हज़ार जो डिडक्शन हुआ था वो जोड़ के लेंगे अपन, तो यहाँ पे आ जाएगा तीन lakh. Employers contribution to RPF बारह परसेंट ऑफ सैलरी एग्जेम्प्ट होता है, तो यहाँ पे इसका कैलकुलेशन होगा। तो यहाँ पे सैलरी होगा basic plus DA special plus commission plus bonus plus all taxable allowance. तो यहाँ पे बेसिक सैलरी था तीन लाख का, डीए था दस हज़ार का और बोनस पंद्रह और अलाउंस में पाँच हज़ार, तो टोटल यहाँ पे आ गया तीन लाख तीस हज़ार का हमारा सैलरी। अब क्योंकि बारह परसेंट ऑफ सैलरी एग्जेम्प्ट होता है तो हम तीन लाख तीस हज़ार का बारह परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा thirty nine thousand six hundred. लेकिन इसमें तो अलाउंस सिर्फ थर्टी थाउजेंड तक ही मिला था, यानी कि ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा, तो ये पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट कर दिया। फिर इंटरेस्ट ऑन आरपीएफ 9.5% तक एग्जेम्प्ट होता है, तो इसलिए ये पूरा एग्जेम्प्ट है। ट्रैवलिंग अलाउंस फॉर टूर बढ़ दिया था, इसलिए ये एग्जेम्प्ट है। सिटी कंपनसेशन अलाउंस दस हज़ार का था, बोनस पंद्रह हज़ार का था, इंटरटेनमेंट अलाउंस पाँच हज़ार का था। रेंट फ्री अकोमोडेशन के लिए हमको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, तो यहाँ पे होता है इसका calculation, least of the following is exempt. पहला actual rent, actual rent employer दे रहा था सात हज़ार पाँच सौ, बारह से इंटू करेंगे तो साल भर का निकल जाएगा नौ नब्बे हज़ार। अब पंद्रह परसेंट ऑफ रेंट होता है, सॉरी पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी, Salary, तो सैलरी यहाँ पे हम निकाल चुके हैं तीन लाख तीस हज़ार, तो तीन लाख तीस हज़ार का पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा forty nine thousand five hundred. अब इन दोनों में से छोटा क्या है, नब्बे हज़ार और फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड में से, तो forty nine five hundred lower है, तो इसलिए हम इसको एग्जेम्प्ट करेंगे। और इसके लिए एम्प्लॉई कितना पैसा खर्च कर रहा है, सॉरी इसको हम टैक्सेबल करेंगे। अब इसके लिए एम्प्लॉई कितना पैसा खर्चा कर रहा है, तो एम्प्लॉई दे रहा है छः सौ रुपये पर मंथ, तो छः सौ इंटू बारह करेंगे तो आ जाएगा सात हज़ार दो सौ, इतना रुपये वो एम्प्लॉई दे रहा है एम्प्लॉयर को, उसके सैलरी से कट रहा है। तो forty nine thousand five hundred में से जब seven thousand two hundred minus करेंगे तो आ जाएगा forty two thousand three hundred जो आर एफ ए होगा, यानी कि रेंट फ्री अकोमोडेशन। तो यहाँ पे रेंट फ्री अकोमोडेशन में forty two thousand three hundred ले लिया। अब यहाँ पे आता है आ, बाकी सारी चीज़ें हमने ले लिए थे। आ, गैस और इलेक्ट्रिसिटी का था पाँच सौ रुपये पर मंथ, तो यहाँ पे छः हज़ार आ जाएगा। कार था, स्मॉल कार था, बोथ यूज़ के था, और बोथ यूज़ यानी कि प्राइवेट और ऑफिशियल दोनों के लिए, और एम्प्लॉय खर्चा उठा रहा था तो एम्प्लॉय के केस में छः सौ रुपये टैक्सेबल होता है। छः सौ इंटू बारह करेंगे तो आ जाएगा सात हज़ार दो सौ। अब इन सब का हम टोटल करेंगे तो आ जाएगा three lakh eighty five thousand five hundred. इसमें से standard deduction under section sixteen हम देंगे तो पचास हज़ार का, तो जब इसमें से eight lakh eighty five sorry three lakh eighty five thousand five hundred में से फिफ्टी थाउजेंड माइनस करेंगे तो आ जाएगा three lakh thirty five thousand five hundred जो हमारा टैक्सेबल सैलरी होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, मिस्टर गुप्ता जो एक ट्रांसपोर्ट कंपनी में काम कर रहे हैं, उनका सैलरी है बेसिक सैलरी ग्यारह हज़ार पर मंथ, और उनको एक हाउस प्रोवाइड किया गया है जिसके लिए उनके सैलरी से टेन परसेंट डिडक्ट किया जाता है हमेशा, और उसका रेंट जो है वो कंपनी पे कर रहा है एकोमोडेशन का fifty four thousand per annum साल भर का, और इंटरटेनमेंट अलाउंस उनको पाँच सौ रुपये पर मंथ मिल रहा है, और उनको एक कंपनी ने एक लार्ज कार भी दी है पर्सनल और ऑफिशियल दोनों यूज़ के लिए, और इसका खर्चा पूरा प्राइवेट खर्चा जो है वो पूरा का पूरा एस एस सी हिमसेल्फ मतलब कि मिस्टर गुप्ता खुद उठाते हैं। तो ये जब एम्प्लॉय खुद कार का खर्चा उठाता है तो फिर यहाँ पे वो लार्ज कार के केस में नौ सौ रुपये टैक्सेबल होता है। फिर आ, उनके फैमिली के मेंबर कहीं पे घूमने के लिए जा रहे हैं तो क्योंकि वो ट्रांसपोर्ट कंपनी में ट्रांसपोर्ट कंपनी में काम कर रहे हैं इसलिए उनको कुछ आ, कहीं पे भी अगर घूमने के लिए जा रहे हैं तो कुछ उनको छूट मिलती है, उनसे पैसा नहीं लिया जाता, जिसका कॉस्ट साल भर का सात हज़ार दो सौ रुपये है, तो ये टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि इतना पैसा उनका बच रहा है। उसके बाद ही receipt of a bonus equivalent of two month salary, तो उनको बोनस मिलता है दो मंथ के सैलरी के हिसाब से। अब उनका टैक्सेबल सैलरी कैलकुलेट करना है, तो क्वेश्चन नंबर बाईस computation of taxable salary basic salary ग्यारह हज़ार इंटू बारह करेंगे तो एक लाख बत्तीस हज़ार आ जाएगा। इंटरटेनमेंट अलाउंस का पाँच सौ इंटू बारह करेंगे तो छः हज़ार आ जाएगा। कार लार्ज कार था बोथ यूज़ के लिए था एम्प्लॉय था तो नौ सौ इंटू बारह करेंगे तो दस हज़ार आठ सौ आ जाएगा। फेयर फॉर विजिट उनको छूट मिला था घूमने के लिए उनके फैमिली को तो सात हज़ार दो सौ ये टैक्सेबल हो जाएगा। बोनस दो महीने के सैलरी के बराबर था तो ग्यारह हज़ार इंटू हम दो कर देंगे क्योंकि उनकी सैलरी क्या थी, ग्यारह हज़ार पर मंथ थी तो ग्यारह हज़ार इंटू दो कर देंगे तो आ जाएगा बाईस हज़ार। और आर एफ ए इसके लिए हमको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सैलरी सैलरी के लिए होगा basic plus D A plus commission plus bonus plus all taxable allowance. तो एक लाख बत्तीस हज़ार बेसिक सैलरी था, फिर छः हज़ार रुपये उनका आ, आ, उनका इंटरटेनमेंट अलाउंस था और बाईस हज़ार उनका बोनस था। तो और बाकी कुछ तो दिया नहीं था, तो ये सब टोटल करेंगे तो एक साठ उनका सैलरी आ जाएगा। अब आर एफ ए का हम कैलकुलेशन करेंगे तो इसके लिए होगा एक्चुअल रेंट जो कि कंपनी दे रही थी पूरे साल भर में fifty four fifty four thousand पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी। तो यहाँ पे एक लाख साठ हज़ार का पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा चौबीस हज़ार। अब इन दोनों में से लोअर क्या है, तो लोअर है, कम है चौबीस हज़ार, तो हम चौबीस हज़ार को टैक्सेबल करने के लिए लेंगे। और उसके बाद आ जाएगा अमाउंट पेड बाय एम्प्लॉय। तो एम्प्लॉय कितना दे रहा है, अपने सैलरी का दस परसेंट दे रहा था, तो सैलरी उसका था एक बत्तीस, एक बत्तीस का दस परसेंट हम निकाल लेंगे तो आ जाएगा। यहाँ पे हमने जो अभी सैलरी कैलकुलेट किया उसका नहीं, यहाँ पे उसने कहा था ऊपर ही कह दिया था उस क्वेश्चन के शुरू में कि उसको बेसिक सैलरी का टेन परसेंट मिल रहा है, तो बेसिक सैलरी क्योंकि उसका एक बत्तीस था इसलिए उसका एक टेन परसेंट निकाला तो आ जाएगा तेरह हज़ार दो सौ। चौबीस में से तेरह दो सौ माइनस करेंगे तो आ जाएगा दस हज़ार आठ सौ जो उसका रेंट फ्री अकोमोडेशन होगा। तो रेंट फ्री अकोमोडेशन में दस हज़ार आठ सौ आ जाएगा। फिर एक लाख बत्तीस हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार आठ सौ, सात हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार और दस हज़ार आठ सौ को जोड़ने पे आ जाएगा one lakh eighty eight thousand eight hundred, जिसमें से हम deduction under section sixteen standard deduction देंगे पचास हज़ार का, तो टैक्सेबल सैलरी आ जाएगा one lakh thirty eight thousand eight hundred जो हमारा टैक्सेबल सैलरी है।